नवाब मलिक ने समीर वानखेड़े पर आरोप लगाया कि एक सरकारी ऑफिसर होने के बावजूद कैसे समीर वानखेड़े एक अच्छी लग्जरियस लाइफस्टाइल एंजॉय करते हैं। वो दो लाख की शर्ट पहनते हैं, पचास हजार की टी शर्ट पहनते हैं, बीस से पच्चीस लाख की घड़ी पहनते हैं, मालदीव्स छुट्टियां मनाने जाते हैं। कैसे एक सरकारी ऑफिसर इतना अफोर्ड कर पा रहा है? ये भी कई इल्जाम नवाब मलिक ने उठाए हैं, यानी कि समीर वानखेड़े की ईमानदारी पर शक जताया है। इसी बीच क्रांति रेडकर, जो कि समीर वानखेड़े की वाइफ है, जो शुरुआत से ही उनके साथ खड़ी है मीडिया में कई जगह, उन्होंने नवाब मलिक को जवाब दिया है, उनके खिलाफ केस भी दर्ज किया है। उसी क्रांति रेडकर ने आज सोशल मीडिया पर एक पोस्ट डाली है, जिससे कहीं ना कहीं नवाब मलिक को एक सटीक जवाब उन्होंने दिया है। क्रांति रेडकर ने दो फोटो डाली है। इन फोटोज को शेयर करते हुए क्रांति रेडकर ने कहा है कि आज लंच में हमने दाल मखानी और जीरा राइस खाए हैं। जीरा राइस होममेड थे और दाल मखानी हमने बाहर से ऑर्डर की थी, जिसकी कीमत एक सौ नब्बे रुपए है। ये सब सोशल मीडिया पर डाल रही हूं ताकि प्रूफ रहे, क्या पता कल को कोई ये बात उठा ले कि हमने वो खाया है जो एक गवर्नमेंट ऑफिसर की फैमिली को नहीं खाना चाहिए। तो कहीं ना कहीं ये तंज है नवाब मलिक पर। नवाब मलिक तो अभी तक नहीं रुके हैं, वो हर दिन नए खुलासे कर रहे हैं और प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रहे हैं। उन्होंने तो पहले ही ऐलान कर दिया था कि इस ऑफिसर की जॉब भी जाएगी और ये जेल जाएगा। ऐसी कसम खाकर ही उन्होंने इस कैंपेन की शुरुआत की थी, जिस पर वो अभी भी लगे हुए हैं। और ये भी कह दिया है कि जो इल्ज़ाम मैंने समीर वानखेड़े पर लगाए हैं वो अगर गलत सिद्ध होते हैं तो मैं अपनी पोजीशन छोड़ दूंगा।